Welcome back to my channel. नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको अमृतसर की याद दिलाने वाली हूँ। बिल्कुल वैसे ही कुलचे हम बनाने वाले हैं, वो भी without soda, without baking powder. तो चलो दोस्तों देखते हैं ये टेस्टी कुलचे घर में कैसे बनते हैं। सबसे पहले मैं ले रही हूँ ग्रेट किया हुआ पनीर। तो आधा पाव पनीर लिया है मैंने, चार से पांच आलू लिए हैं, हरी मिर्ची बारीक कटी हुई, धनिया पत्ती बारीक कटी हुई। तो हम पनीर को जैसे ग्रेट किया है वैसे ही आलू को भी ग्रेट कर लेते हैं। सारे आलू को मैं बारी बारी से ग्रेट करके पनीर में मिक्स कर रही हूँ। हम नेक्स्ट प्रोसेस देखते जाएंगे। बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट कुलचे बनने वाले हैं, आपको बहुत पसंद आएंगे। रेसिपी पसंद आती है तो मेरे प्यारे दोस्तों लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। आलू हमारे ग्रेट हो गए हैं। आलू और पनीर हमारा ग्रेट हो चुका है। उसी में मैं ऐड कर रही हूँ दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च, एक कप छोटा सा हरी धनिया और जिंजर गार्लिक पेस्ट, स्वाद अनुसार नमक, काली मिर्च पाउडर, चाट मसाला और इसी में मैं ऐड कर रही हूँ आधा चम्मच गरम मसाला। बस फ्लेवर के लिए हमको ऐड करना है, ज्यादा गरम मसाला नहीं डालेंगे। सारे मसाले को अच्छे से मिक्स कर दीजिए। हमको एक स्मूथ मसाला तैयार करना है बिल्कुल भी। हमने इसीलिए आलू को ग्रेट किया है, ना कि स्मैश करना है। स्मैश करने से थोड़े से लम्स रह जाते हैं, तो ये बिल्कुल हमारे स्मूथ पराठे बनने वाले हैं इससे। तो इसके लिए हमको मसाला भी इसका बहुत ही बढ़िया टेक्सचर वाला चाहिए। तो ये देखिए आप, मसाले का टेक्सचर कितना बढ़िया हो गया है। बहुत कम इंग्रेडिएंट्स और टेस्टी मसाला रेडी है। अब मैं यूज करने वाली हूँ एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स जो कि है बेसन। मैं हमेशा कुलचे में बेसन को डालती हूँ और किस तरीके से डालती हूँ वो भी मैं आपको बताती हूँ। दो चम्मच बेसन लिया है मैंने, माइक्रोवेव में इसको भून लिया है दो मिनट के लिए। आप चाहो तो कढ़ाई में भी भून सकते हैं। भुने हुए बेसन का टेस्ट इसमें बहुत अच्छा आता है और इसकी बॉन्डिंग बहुत अच्छे से बन जाती है। तो अब हम सेका हुआ बेसन मसाले में मिक्स कर देंगे। मैंने आधा पाव पनीर लिया था और तीन बड़े आलू लिए थे, उसी हिसाब से मैं मसाला बता रही हूँ आप लोगों को। आप चाहो तो कम ज्यादा कर सकते हैं। तो बेसन को हम अच्छे से मसाले के साथ मिक्स करेंगे। तो ये देखिए मसाले में थोड़ा सा ड्राइनेस आ जाएगा, जिससे हमारे जो कुलचे बनेंगे बहुत ही टेस्टी बनेंगे और बहुत ही अच्छे से हम उसको बेल पाएंगे। तो ये देखिए मसाले का जो टेक्सचर है वो कितना बढ़िया हो गया है बेसन डालने के बाद। मैं एक बार मसाले के गोले बनाकर चेक कर लेती हूँ कि हम इसको आसानी से बेल पाएंगे या नहीं। तो ये देखिए बढ़िया बन रहे हैं, आराम से हम इसको बेल लेंगे।
मैं आज गेहूं आटे के कुलचे बना रही हूँ। आप चाहो तो मैदे के भी बना सकते हैं। मेरे घर में मैदे का आटा हर कोई नहीं खाता है, तो मैं अक्सर गेहूं के आटे में बनाती हूँ। गेहूं का आटा मैंने किस तरीके से गूंथा है उसका रेसिपी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, तो जरूर से आप एक बार पढ़ लीजिएगा। वैसे मैं आपको बता देती हूँ कि मैंने गेहूं के आटे में कलौंजी, नमक और चिली फ्लेक्स डाला है और दो चम्मच ऑयल डाला है बस। और बिल्कुल पराठे का आटा जैसे गूंथते हैं वैसे ही हमको आटा गूंथ लेना है। मसाला अब हमारा एकदम तैयार है, बिल्कुल स्मूथ सा मसाला हमारा बनकर रेडी है। तो मैं एक प्लेट में इसको ट्रांसफर कर दूंगी, जिससे लेने में हमको बहुत आसानी होगी। तो ये देखिए मैंने प्लेट में निकाल लिया है और आप देख सकते हैं मसाले का टेक्सचर कितना शानदार हुआ है। अब हम कुलचे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो मैंने गेहूं आटे का लोया ले लिया है। हम इसको पराठे की तरह पहले तो बेलेंगे, उसके बाद मैं बताती हूँ थोड़ा सा अलग तरीका है, आप ध्यान से देखिएगा। तो ये मैंने पराठे की तरह बेल लिया है, मसाले का गोला बना लिया है। इसको हम बीच में रखेंगे और हमारा जो चारों तरफ से पराठा है उसको हम फोल्ड करेंगे पहले तो, उसके बाद ऊपर का पॉइंट जो निकला है उसको कट कर देंगे। उसके बाद हल्के हल्के हाथों से इसको हम प्रेस करके थोड़ा सा आटा डस्ट करेंगे। उसके बाद धीमे धीमे हाथ से इसको दबाकर आधा कुलचा हम ऐसे ही तैयार कर लेंगे। ये देखिए बढ़िया तैयार हो गया है। इस पर मैं तैयार डाल रही हूँ कलौंजी सीड्स, इसको हम हाथों से प्रेस करेंगे। इसके बाद मैं डाल रही हूँ धनिया पत्ती। तो धनिया पत्ती को अगर चिपकती नहीं है तो थोड़ा सा आप पानी वाला हाथ लगा दीजिए। पानी का हाथ लगाने से धनिया बहुत अच्छे से कुलचे के ऊपर चिपक जाएगी और कुलचा जो है दिखने में बहुत ही बढ़िया दिखेगा। तो ये देखिए मैंने धनिया पत्ती को भी लगा दिया। अब हम आटा स्प्रिंकल करेंगे और कुलचे को हल्के हल्के हाथों से बेलेंगे। बहुत हल्के हाथों से बेलना है, ध्यान रखिएगा। गैस के ऊपर मैंने नॉन स्टिकी तवा चढ़ा दिया है, जिसको मैं पहले ऑयल से ग्रीस कर लूंगी। उसके बाद हम कुलचे को जिस तरफ हमने मसाले लगाए हैं उसी तरफ से सेकेंगे। तो धीमी आंच पर आपको सेकना है ताकि अंदर से अच्छे से पक जाए। हमने इसमें बेकिंग सोडा भी नहीं यूज किया है और कोई सोडा भी नहीं यूज किया है, फिर भी आप देख सकते हैं कि कुलचे का जो टेक्सचर है वो कितना शानदार दिख रहा है। बिल्कुल भी बहुत ही स्मूथ, बहुत ही अच्छे ये कुलचे बनते हैं। तो एक बार ये रेसिपी जरूर ट्राई कीजिए। धीमी आंच पर इसको दोनों तरफ से उलट पलट करके सेकिए धीमी धीमे आंच पर। तो ये देखिए कितने शानदार कुलचे बन रहे हैं।
इसी तरीके से धीमी धीमी आंच पर उलट पुलट कर बढ़िया कुलचे सेकिए और परिवार के साथ इस तरीके के स्वादिष्ट और अमृतसरी कुलचे बनाकर एंजॉय कीजिए। इसको गर्मा गर्म चटनी के साथ, दही के साथ खाएंगे तो आपको बहुत पसंद आएंगे। एक बार ये रेसिपी जरूर ट्राई कीजिए और अगर रेसिपी पसंद आती है तो मेरे प्यारे दोस्तों लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि मैं आपके लिए यही कोशिश करती हूँ कि हम मसाले भी बहुत कम यूज़ करें, बहुत ज़्यादा गरम मसाले, बहुत सारा अदरक ये सब डालकर नहीं, हम कम मसाले डालकर भी स्वादिष्ट चीज़ें घर में बना सकते हैं। तो आपको मेरी रेसिपी बनाने का तरीका अगर पसंद आता है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फिर नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।